मूवीज हमें जिंदगी के कई पहलुओं से अवगत कराती है। फिल्मों के जरिए फिल्म मेकर्स हमें हर तरह के इंसान के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचने का मौका देती है। क्या हो अगर आप एक अमीर व्यक्ति हो, अमीर मतलब बहुत अमीर, इतना कि हम आम लोग सोच भी ना सके, एक बिलियनियर, लेकिन इसके बावजूद मजबूरीवश आपको अकेले रहना पड़ जाए, आप किसी भी इंसान के संपर्क में ना आ सके, दुनिया के सारे ऐशो आराम के होते हुए भी आप अपनी जिंदगी को तन्हाइयों में काटने के लिए विवश हो। सोचिए और फील कीजिए ऐसी जिंदगी, क्योंकि ऐसा ही कुछ है हमारे आज के Korean drama I am not a robot का नायक किम मिन क्यू। बहुत दिलचस्प है ये कहानी जिस पर हम आज चर्चा करेंगे। Welcome to Palat tera dhyan kidhar hai. अपनी पिछली वीडियो में हमने एक Hindi dubbed Korean drama Pinocchio के बारे में चर्चा की थी, जिसके बाद हमारे पास बहुत से मैसेजेस आए कि इस तरह के और भी कोरियन ड्रामा हमें सजेस्ट करें। अब क्योंकि ये कोरियन ड्रामा कई एपिसोड्स के होते हैं तो उन्हें देखने में वक्त तो लगता ही है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा आपको इनके बारे में बताने की। यकीन मानिए ये कोरियन ड्रामा एक एडिक्शन की तरह है, एक बार आपने देखना शुरू किया तो एक्साइटमेंट लास्ट एपिसोड तक बनी रहती है। ऐसा भी नहीं है कि ये हर सीन में आपको एकदम एक्टिव रखेगा, ऑन the edge रखेगा, बट ये एक स्लो पॉइजन की तरह आपको ट्रीट करेंगे, क्योंकि इनकी कहानी इतनी एंगेजिंग रहती है कि हर बार आप इसके अगले एपिसोड के लिए लालायित रहेंगे, लालायित एक्साइटेड रहेंगे। तो दोस्तों आज भी हम चर्चा करेंगे एक ऐसे कोरियन ड्रामा सीरीज की जो पहली बात तो MX Player पर फ्री है और दूसरी बात ऑफ कोर्स ये भी आपके लिए Hindi में उपलब्ध होगी। तो आइए झपट्टा मारते हैं फिल्म की कहानी पर और जानते हैं इसके बारे में। किम मिन यू एक ऐसा बिलियनियर है जिसे एक ऐसी एलर्जी है, ऐसी बीमारी है जिसका कोई इलाज नहीं। वो जब भी किसी इंसान के संपर्क में आता है या यूं कहिए स्किन के संपर्क में आता है तो उसका शरीर अकड़ने लगता है, उसका शरीर जलने लगता है, जिसका इलाज है एक इंजेक्शन जिसे लगाने के बाद वो नॉर्मल हो पाता है। ये बात वो सारी दुनिया से छुपा के रखता है और इस बीमारी के कारण वो कई एकड़ में फैले अपने घर में अकेले रहता है, ना नौकर चाकर ना कोई और, केवल एक व्यक्ति जो उसके सारे काम देखता था। ना उसकी दोस्ती किसी से थी ना रिश्तेदारी, बट वो अपनी बड़ी कंपनी का डायरेक्टर है जो कभी कभार ही ऑफिस जाता है। ऐसे में कुछ ऐसे सर्कमस्टेंसेस बनते हैं कि उसे एक रोबोट मिलती है जिससे पहली बार मिलने पर वो इंप्रेस हो जाता है और उसे ट्रायल के लिए अपने घर ले जाना चाहता है। लेकिन ट्रायल पर ले जाने से पहले उसमें कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ जाने के कारण ये संग टाई जिसने इस रोबोट को बनाया था वो परेशान हो जाता है। दरअसल जिसने ये रोबोट बनाया था उसने इसकी शक्ल अपनी एक्स गर्लफ्रेंड वाली दी थी और इस डील को वो खोना नहीं चाहता था, इसलिए वो प्लान करके उस रोबोट की जगह अपनी गर्लफ्रेंड को भेज देता है। अब वो अमीर इंसान यानी किम मिन यू के साथ एक इंसानी लड़की है जिसे वो रोबोट समझकर ट्रीट करता है। हालांकि सुनने में यह कहानी अजीब जरूर है, बट यकीन मानिए फिल्म का स्क्रीन प्ले इतनी खूबसूरती के साथ लिखा गया है और छोटी-छोटी डिटेलिंग का इतना ध्यान रखा गया है कि ऐसा फील नहीं होता कि कोई इंसान एक दूसरे इंसान को रोबोट कैसे मान सकता है।
हर वो चीज जो ऐसा लगने लगता है कि ये कैसे पॉसिबल है, उसका जवाब उसी सीन के दौरान मिल जाता है और वो काफी हद तक ट्रस्ट करने योग्य भी रहता है। ये एक रोमांटिक इमोशनल सीरीज है जो 2017 में रिलीज हुई थी, जिसकी आईएमडीबी रेटिंग है 8। इस सीरीज की सिनेमेटोग्राफी भी बहुत अच्छी है, सीन्स को बेहतरीन कैमरा एंगल से और खूबसूरत बनाया गया है। हीरो अगर अमीर है तो उसके उस धनवान होने को बेहतरीन तरीके से दिखाया भी गया है। अगर हीरो को इंसानी जिस्म से एलर्जी है तो उसकी दिनचर्या, उसका लोगों से मिलना, उसके व्यवहार को काफी डिटेलिंग में दिखाया गया है और वो चीज बिलीवेबल लगती है। कोरियन ड्रामा फिल्म्स या इवन शॉर्ट फिल्म्स भी अगर आप देखें तो एक चीज आप फील करेंगे कि यहां फिल्म मेकर्स रिश्तों को लेकर, रिलेशंस को लेकर ऑडियंस में इमोशन भर पाने में बहुत माहिर होते हैं। उन्हें ऑडियंस की वो नब्ज पता है जहां उन्हें इमोशनल किया जा सकता है और इसके लिए वो रिश्तों को अक्सर भुनाते हैं। इस वेब सीरीज में भी हीरो और उसके इमोशंस को बेहतरीन तरीके से दिखाया जाता है। योब सियोंग हो, जिन्होंने lead character Kim Min Gyu की भूमिका निभाई है, उनका बहुत अच्छा काम इस वेब सीरीज में देखने को मिलता है। I am not sure कि कोरियन में उनकी डायलॉग डिलीवरी किस तरीके से रही होगी, बट Hindi dubbed वर्जन में आर्टिस्ट की डायलॉग डिलीवरी जबरदस्त लगी है। ऑफ कोर्स ओरिजिनल में भी इतनी ही कन्विंसिंग रही होगी। चाई सू बिन फिल्म की लीड एक्ट्रेस है जिन्होंने एजी थ्री किरदार को निभाया है। ये एक्ट्रेस ब्रिलियंट है। सीरियस, इमोशनल और इवन कॉमेडी सीन्स में भी चाई सू बिन का अनोखा अंदाज और अनोखी कलाकारी देखने को मिलती है। बाकी के एक्टर्स में ये सुंग ताई, की जुन हुम और योम हुम स्यो भी अपने अपने रोल में अच्छे दिखे हैं। फिल्म में वीएफएक्स का भी अच्छा काम देखने को मिला है। स्पेशली स्किन एलर्जी वाले सीन्स में अच्छा वीएफएक्स दिखाया गया है। इमोशनल और कॉमेडी सीन्स में भी अच्छे बीजीएम का सहयोग सीन की इंपॉर्टेंस को बढ़ाता है। इस वेब सीरीज के दो सीजन्स हैं जिसमें लगभग 30 एपिसोड्स हैं। तो ऑफ कोर्स अगर मैं आपसे फीडबैक के लिए कहूंगा कि यह वेब सीरीज आपको कैसी लगी तो आप मुझे इसका जवाब शायद एक या दो वीक के बाद ही दे पाओ, क्योंकि देखने में समय भी लगेगा, बट दैट्स ओके। एक दो एपिसोड देखकर भी हमें अपनी राय कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। तो दोस्तों MX Player पर फ्री में यह वेब सीरीज हिंदी में देखी जा सकती है। लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। That's all for today friends. Please like, comment, share and subscribe the channel if you like the video. Like me on Facebook, links are in the description. Be safe, have fun. मिलते हैं अगली बार फिर किसी नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए।